दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं अनिल कपूर और श्रीदेवी की जोड़ी में बनी सभी फिल्मों के बारे में। इन सभी फिल्मों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में तो सारी जानकारी आपको देने वाला हूं कि अनिल कपूर और श्रीदेवी ने साथ में मिलकर टोटल कितनी फिल्में की और ये जोड़ी कितनी सफल रही, तो बात करेंगे इसी के बारे में। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि अनिल कपूर और श्रीदेवी की जोड़ी में बनी सबसे पहली कौन सी फिल्म थी। तो ये फिल्म आई थी साल उन्नीस सौ छियासी में और फिल्म का नाम था जाबाज। Anil Kapoor, Shridevi, डिम्पल कपाड़िया और फिरोज खान इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था फिरोज खान ने और तकरीबन एक करोड़ साठ लाख रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर तीन करोड़ पचास लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में साढ़े छह करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। उसके बाद साल उन्नीस सौ छियासी में ही इनकी जोड़ी एक बार फिर बनी थी फिल्म कर्मा में। दिलीप कुमार, नसीरुद्दीन शाह, नूतन, अनिल कपूर, जैकी श्रॉफ और श्रीदेवी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था सुभाष घई ने। तकरीबन तीन करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर सात करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में चौदह करोड़ से भी ज्यादा कमाई थी और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। उसके बाद साल उन्नीस सौ सतासी में मिस्टर इंडिया फिल्म में अनिल कपूर और श्रीदेवी हमें नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था शेखर कपूर ने और म्यूजिक दिया था इस फिल्म को लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने। तकरीबन ढाई करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर पांच करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में दस करोड़ रुपए कमाए थे और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। उसके बाद उन्नीस सौ अट्ठासी में फिल्म राम अवतार में भी हमें अनिल कपूर और श्रीदेवी की जोड़ी नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था सुनील हिंगोरानी ने और म्यूजिक दिया था इस फिल्म को लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने। तकरीबन ढाई करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर सिर्फ दो करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में चार करोड़ रुपए कमाए थे और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। उसके बाद उन्नीस सौ अट्ठासी में ही सोने पे सुहागा फिल्म में हमें अनिल कपूर और श्रीदेवी नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था के बपाहिया ने और तकरीबन ढाई करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर साढ़े तीन करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में साढ़े छह करोड़ रुपए कमाए थे और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। उसके बाद उन्नीस सौ नवासी में जोशीले फिल्म आई थी। अनिल कपूर, सनी देओल, मीनाक्षी और श्रीदेवी हमें इस फिल्म में नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था शेखर कपूर ने और तकरीबन एक करोड़ नब्बे लाख रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर ढाई करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में साढ़े चार करोड़ रुपए कमाए थे और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी।
उसके बाद साल उन्नीस सौ इक्यानवे में आई थी फिल्म लम्हे। अनिल कपूर और श्रीदेवी इस फिल्म में अहम किरदार में थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था यश चोपड़ा ने। वैसे तो बड़े लेवल पर बनाया गया था इस फिल्म को, लेकिन इसके साथ इसी दिन साल उन्नीस सौ इक्यानवे में इसी दिन इसी फिल्म के साथ एक दो फिल्में और रिलीज हुई थी, जिसकी वजह से ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से फ्लॉप हुई थी। तकरीबन दो करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर सिर्फ एक करोड़ नब्बे लाख रुपए कमाए थे। उसके बाद उन्नीस सौ बयानवे में ही अनिल कपूर और श्रीदेवी की फिल्म आई थी हीर रांझा। इस फिल्म को डायरेक्ट किया था हरमेश मल्होत्रा ने और ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से पिटी थी। तकरीबन दो करोड़ दस लाख रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर सिर्फ डेढ़ करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही थी। उसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे में आई थी फिल्म रूप की रानी चोरों का राजा। इस फिल्म में जैकी श्रॉफ और अनुपम खेर भी थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था सतीश कौशिक ने और तकरीबन तीन करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर दो करोड़ पिचासी लाख रुपए कमाए थे और यह फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही थी। उसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे में फिल्म गुरुदेव में भी हमें अनिल कपूर, ऋषि ऋषि कपूर और श्रीदेवी नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था विनोद मेहरा ने और तकरीबन ढाई करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर दो करोड़ साठ लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में साढ़े चार करोड़ कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही थी। उन्नीस सौ चौरानवे में एक बार फिर इनकी धमाकेदार जोड़ी हमें देखने को मिली फिल्म लाडला में। Anil Kapoor Shridevi के साथ अनुपम खेर भी इस फिल्म में थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था राज कंवर ने और तकरीबन साढ़े तीन करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर सात करोड़ पंद्रह लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में चौदह करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। उसके बाद उन्नीस सौ छियानवे में मिस्टर बेचारा फिल्म में हमें जोड़ी नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था भाग्यराज ने और तकरीबन चार करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर तीन करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में छह करोड़ रुपए कमाए थे और यह फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। उसके बाद उन्नीस सौ सत्तानवे में आखिरी बार हमें नजर आए थे अनिल कपूर और श्रीदेवी जुदाई फिल्म में नजर आए थे हमें आखिरी बार कायदे में। वैसे इनकी उसके बाद एक दो फिल्में हैं जिन जिनमें इन्होंने स्पेशल अपीयरेंस दिए, लेकिन कायदे में ये लास्ट फिल्म थी इनकी जो इन्होंने साथ में की थी। तो इस फिल्म को डायरेक्ट किया था राज कंवर ने और तकरीबन पांच करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने तकरीबन चौदह करोड़ दस लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में अट्ठाईस करोड़ से भी ज्यादा कलेक्शन किया था और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। तो दोस्तों ये थी वो तेरह फिल्में जिनमें श्रीदेवी और अनिल कपूर ने साथ में काम किया है। वैसे ज़्यादातर ये जोड़ी हमें सफल देखने को मिली, इनकी बहुत सारी फिल्में सुपरहिट रही और कई फिल्में तो इनकी ऐसी रही जिन्होंने नंबर वन की पोजीशन पे यानी कि साल की नंबर वन फिल्में रही। और इनकी एक दो फिल्में ऐसी भी हैं जिनमें इन्होंने स्पेशल अपीयरेंस दिए, उन फिल्मों के बारे में मैंने आपको नहीं बताया है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.